आप देख रहे हैं Jai Bharat TV.
लोकसभा चुनाव की तैयारी चल रही है। इस दफ़ा उत्तराखंड की पांच सीटों पर बीजेपी का दावा है कि हैट्रिक होने जा रही है और जीत का जो अंतर रखा गया है वो जस्ट दोगुना कर दिया गया है पिछले साल पिछले चुनाव के मुकाबले। और हमारे साथ खास मेहमान आज हैं पूर्व विधायक भाजपा के राजेश शुक्ला जी। टिकट के भी दावेदार रहे और आखिर तक आपकी दावेदारी रही, लेकिन पार्टी ने विश्वास इस बार नहीं जताया। आप कोई उत्साह कम है या बड़ा है?
नहीं, मेरे को पार्टी ने लगातार चार बार विधानसभा का टिकट दिया है। अगर लोकसभा नहीं दिया तो इसका मतलब ये नहीं कि मुझे विश्वास नहीं है। जो कि अजय भट्ट जी हमारे बड़े भाई हैं, वरिष्ठ नेता हैं, केंद्रीय मंत्री रहे और वह सिटिंग एमपी थे, तो अगर उनको, अगर उन्हीं को रिपीट कर दिया तो मुझे ऐसा कोई रंज नहीं है। हम लोगों का एक ही मकसद है कि किस तरीके से फिर से मोदी जी के नेतृत्व में सरकार बने और हम पिछली बार के इतिहास को आगे बढ़ाते हुए उसको और अधिक वोटों से जीत कर पांचों की पांचों सीटें दें। मेरे यहाँ तो पहले ही बहुत ज़्यादा वोट से जीते थे और राज्य की चार सीटों की तुलना में हमारे यहाँ साढ़े तीन लाख वोट से जीत हुई थी, जबकि वो भावर, तराई और पहाड़ की मिली-जुली कॉन्स्टिट्यूएंसी है और तराई में आप जानते हैं बड़ी संख्या में अल्पसंख्यक मतदाता भी हैं, किसान मूवमेंट भी था, बहुत सी चीज़ें हैं। उसके बावजूद भी मैं दावा करता हूं कि इस बार की जो जीत होगी वो पहले बार से ज़्यादा वोटों से होगी।
किसान आंदोलन भी एक चल रहा है शुक्ला जी, तराई की बेल्ट है आपने कहा है, तराई भाबर का इलाका है, किसानों की एक बड़ी संख्या आपकी कॉन्स्टिट्यूंसी में भी कुछ इसी तरह का है। क्या लग रहा है आपको कि सरकार कर पाई है उतना, किसानों को जाकर जवाब दे पा रहे हैं कार्यकर्ता आप?
नहीं, देखिए, किसान आंदोलन का हमारे यहाँ कितना असर इसलिए नहीं है कि हमारे यहाँ की जो हमारी सरकार है धामी जी के नेतृत्व में प्रदेश की, उसने किसानों के इशू से बहुत अच्छे काम किए हैं। स्पेशली जो हमारी तराई क्षेत्र है वो गन्ने का बेल्ट है पूरा, और आप देखते होंगे कि पहली बार ऐसा हुआ धामी जी की वजह से कि हमारे अगले सीजन से पहले ही हमें वर्तमान सीजन का पेमेंट पिछली बार का मिल गया सारा, मिल चालू होने के पहले। और इस बार भी जब मिल चालू हुई है तो हर हफ्ते पेमेंट हो रही है और पेमेंट भी हम उत्तर प्रदेश से ज़्यादा दे रहे हैं किसानों को। तो इस तरह के तमाम ऐसे इशूज़ हैं जिस पे किसान इस सरकार से खुश है। अब ठीक है कि राष्ट्रीय स्तर पे कुछ लोग एक, एक आंदोलनजीवी लोग हैं जो लोग कुछ किसानों को हरियाणा से या उधर से इधर से ला कर एक माहौल बनाने की कोशिश करते हैं, लेकिन मुझे लगता है कि इस समय किसानों की कोई नाराज़गी उत्तराखंड में नहीं है और किसान बढ़ चढ़कर भारतीय जनता पार्टी को वोट देगा, क्योंकि उसका विश्वास धामी जी में है, उसका विश्वास मोदी जी की गारंटी में है।
जो हारी हुई सीटें हैं भाजपा की 19 जो पूरे प्रदेश भर में है, उनको भी टारगेट कर रही है बीजेपी। आपकी सीट का क्या सूरत हाल है और कुछ बदलाव जो आपने इस बीच किए हैं, क्या उसका?
नहीं, हमारी सीट टफ सीटों में से गिनी जाती है क्योंकि लगभग 39% मुस्लिम है वहाँ, तो जहाँ जहाँ मुस्लिम थर्टी के ऊपर है उसको पार्टी थोड़ा सा उसको टफ सीट मानकर चलती है और उसी दृष्टिकोण से हम लोगों ने रणनीति बनाई है, माइक्रो मैनेजमेंट किया है, पन्ने तक हम कमेटियों को ले गए हैं, अल्पसंख्यक वर्ग में भी हमने संगठन को और मजबूत किया है, उनके बीच में जा कर के उनको विश्वास दिलाया है कि भारतीय जनता पार्टी की सरकारों का दस साल से केंद्र में है और प्रदेश में भी है लगभग लगातार सात सालों से, लेकिन आपको कोई दिक्कत नहीं है। तो मुझे लगता है कि जिस तरह से हमने मुस्लिम महिलाओं के लिए काम किया है, यूसीसी लागू की है, हमने तीन तलाक ख़त्म किया है, हमने उनके हज के लिए जाने के सब्सिडी को बढ़ाने का काम किया है और तमाम चीज़ें की हैं, मदरसा बोर्ड के लिए हमने काम किया है। तो मुझे लगता है कि इस बार हमारा मुस्लिम मतदाता भी उतना एडामेंट होकर जैसे भाजपा को हराने के लिए वो मत करते थे, अब क्या ऐसा आपको देखने को नहीं मिलेगा, बल्कि मुस्लिम आपको कुछ हद तक हमसे जिसकी दूरी है वो कम दिखाई देगी और हमें लगता है कि वो वोट में बदलेगी।
शुक्ला जी, एक आखिरी सवाल मेरा है, मुस्लिम मतदाताओं की आपने बात की, हल्द्वानी में जो कुछ हुआ, किच्छा चूंकि लालकुआं वो इलाका लगता हुआ है, रुद्रपुर पूरा एक सराउंडिंग इलाका है, हल्द्वानी प्रकरण के बाद से ऐसा तो नहीं है कि मुस्लिम मतदाताओं के मन में थोड़ा सा खटास आई है, ऐसा कुछ आपको दिखाई दे रहा है? क्या होता दिखाई?
ऐसा मुझे इसलिए देखने को नहीं मिलता कि वो हल्द्वानी की घटना को राज्य के और हमारे क्षेत्र के अन्य मुस्लिम क्षेत्रों में कोई रिएक्शन दिखाई नहीं दिया, ना तो एजिटेशन आया, ना कोई आंदोलन आया, ना कोई बात आई। और दूसरा पक्ष भी है कि जो लॉ अबिडेंट लोग हैं, जो कानून को मानते हैं, उन्हें लगता है कि मुस्लिमों को भी ऐसा लगता है कि वहाँ वो लोगों ने कानून हाथ में लिया। फिर हम कह रहे हैं हम मुसलमानों का भला चाहते हैं, हम मुसलमानों का भला करेंगे, लेकिन हम तुष्टिकरण नहीं करेंगे। अगर अगर वो कानून हाथ में लें, राष्ट्र को राष्ट्र ना माने, कानून को ना माने, कब्जा कर लें, मारे काटें, बम फोड़ें, पेट्रोल बम फोड़ें, तो हमें वोट कम मिले ज़्यादा मिले, हम हमारे लिए राष्ट्र पहले है और उस पर हम कोई समझौता करने वाले नहीं हैं।
बहुत शुक्रिया, तो ये थे राजेश शुक्ला, किच्छा से पूर्व विधायक भाजपा के।
धन्यवाद।
लोकसभा चुनाव सामने है, हल्द्वानी की घटना जब घटी उसके बाद से बीजेपी को ये लगता है कि तराई की बेल्ट में यानी कि उधम सिंह नगर नैनीताल लोकसभा सीट में क्या कुछ इस बार जो मुस्लिम वोटर है कहीं दूरी तो नहीं बना लेगा। राजेश शुक्ला का ये कहना है कि अगर कानून हाथ में लोगे तो बीजेपी को वोट नहीं चाहिए, उन्होंने साफ इशारा किया। कैमरामैन मयूर उपाध्याय के साथ हेम भट्ट, Jai Bharat TV.